हाय फ्रेंड्स, आज हम आ गए हैं DAY 17 पे, 17, 18, 19, ओके। चौदह, पंद्रह, सोलह तारीख की Self love की प्रैक्टिस ऑलरेडी डाली हुई है वीडियोस। आज 17, 18 और 19, ठीक है। तो ये 19 तक के तीन दिन की प्रैक्टिस आज इस वीडियो में डाल रही हूँ। Self love बहुत औसम चल रहा है सबका, और Success स्टोरीज तो Self love से इतनी सारी आ रही है, भर भर के आ रही है। और Self love की Success स्टोरीज, तीन चार Success स्टोरीज के बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर अपलोड करूंगी। प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा ताकि आप लोगों को पता चले कि Self love क्या करिश्मा कर रहा है लोगों की ज़िंदगियों में। अब आते हैं DAY 17 पे आप लोग क्या एक्टिविटी करोगे। अब DAY 17 पे आप अपना यूनिवर्स क्रिएट करने वाले हो आज, ओके। एक जार लोगे, जार मतलब जो मर्तबान होता है हमारे घरों में, चाहे शीशे का हो, ओके, या फिर अगर स्टील का है तो भी चलेगा, शीशे का है तो भी चलेगा, प्लास्टिक का है तो भी चलेगा, कोई सा भी एक जार लेना है आपको, ठीक है। आप अपने किचन से ले सकते हो, वहां से आप कोई खाली करके कोई डिब्बा आप वहां से ले, ले सकते हो, बहुत ईजी रहेगा। अब उस जार को आप उसे चाहो तो डेकोरेट कर लो, बाहर उसके ऊपर एक स्ट्रिप, सुंदर सा स्ट्रिप लगाइए, सिर्फ इतना लिख के my universe, okay. आपको ये जार अपने यूनिवर्स की तरह कंसिडर करना है। हम ढूंढते हैं ना यूनिवर्स कहाँ है, लगता है मन में कभी-कभी क्वेश्चंस आते हैं लोगों के कि यूनिवर्स किसको मान लें। कोई कहता है हम भगवान को मान लें यूनिवर्स, कोई कहीं और मान ले, कोई अच्छा यूनिवर्स में जो ब्रह्मांड है, प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, मून्स हैं, सन है, ये सबको यूनिवर्स मान लें। सब अपने अपने हिसाब से अपने अपने यूनिवर्स को मानते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। बिलीव, ट्रस्ट, इसी पे सब कुछ काम कर रहा है, हमारी वाइब्रेशंस हैं, यूनिवर्स यही है भी। लेकिन आज आप लोग अपने यूनिवर्स को खुद क्रिएट करोगे इस जार में। एक जार लो, उसको अच्छा सा डेकोरेट करो, चाहो तो उस पर कुछ स्टार्स बना लो, मून बना लो, कुछ अच्छे से जो बीड्स वगैरह आते हैं वो लगा के कुछ अच्छा डेकोरेट सा कर लो, लगे कि हाँ मेरा यूनिवर्स है, चमक रहा है, शाइन कर रहा है, राइट। ऐसा कुछ जार बना लो और जार के ऊपर एक स्ट्रिप लगाओ सुंदर सा लिखा हुआ, ठीक है। उस स्ट्रिप पे लिखोगे my universe, मतलब आपकी नज़र में जब भी ये जार पड़ेगा आपको लगेगा मेरा यूनिवर्स ये है। अब इस जार के अंदर करना क्या है आप लोगों को, आप आज से सबसे पहले हम Self love में हैं तो अपने लिए जितनी भी पॉजिटिव अफर्मेशंस हैं, मैं बहुत सुंदर हूँ, मैं बहुत ब्यूटीफुल हूँ, ओके, मेरे बाल बहुत सुंदर हैं, अपने बारे में जितनी तारीफें हैं वो सब आप एक स्ट्रिप पे या एक छोटे से पेपर पे लिख के, वैसे करके छोटे छोटे स्ट्रिप्स पे भी लिख करके, ओके, अफर्मेशन की तरह लिख के इस जार में आप डालते जाओगे, समझ गए। तो ये जार आपका यूनिवर्स है कि आप इसमें जो भी थॉट्स डाल रहे हो वही रियल होगा, रियल रहेगा हमेशा के लिए, ओके। अब जब इसमें इतनी पॉजिटिविटी है आपके लिए, और हम यही मानते हैं कि Self love से सब कुछ मिलता है, Self love सब कुछ मैनिफेस्ट करके देता है, तो आपने Self love से रिलेटेड सारे चिट्स इसमें डाल दिए, सारे पॉजिटिव अफर्मेशंस इसमें डाल दिए। अब बारी आती है कि आपको किस चीज़ से सबसे ज़्यादा खुशी मिलती है।
मे बी हो सकता है कि आपकी कोई Wish है जो आपको मिल जाए तो आप और खुश हो जाओगे। वैसे तो आप खुश हो क्योंकि Self love में खुद से प्यार करते हो, लेकिन हम हमेशा ज़्यादा चाहते हैं, बहुत कुछ चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, राइट। तो अभी यहाँ पे क्या करोगे, आप लोगों की जो भी विशेज़ हैं, मानोगे कि वो Wish आपके पास ऑलरेडी आ चुकी है, ठीक है। बाहरी दुनिया में क्या चल रहा है, नहीं मिल रहा है, कॉल नहीं आ रहा, कुछ और है, जॉब में दिक्कत आ रही है, वो रहने दो, उसके बारे में मत सोचो। बस ये मान लेना कि अगर कोई ड्रीम जॉब है जिसकी उम्मीद लगा के आप बैठे हो या जिसके लिए आप बहुत कोशिश कर रहे हो, सिर्फ इतना सा लिख दो, मेरी ड्रीम जॉब मुझे मिल गई है, मैं बहुत खुश हूँ, ओके। बहुत सिंपल सा, अपनी लैंग्वेज में, कोई किसी की कॉपी नहीं करनी है, कहीं से कोई वर्ड्स नहीं उठाने हैं, अपनी लैंग्वेज में, अपने दिल की भाषा में लिखो। बस प्रेजेंट टेंस में ये, ये बस अपनी दिल की भाषा में रखना कि वो चीज़ आपके पास है, आपका दिल इतना खुश है उस चीज़ के लिए, ठीक है। उस खुशी को एक छोटे से स्ट्रिप पे, कोई सा भी पेपर फाड़ के भी आप कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कट ही करोगे, बल्कि हम ये मानते हैं कि जो टॉर्न पेपर्स होते हैं उसमें जब अफर्मेशन लिखी जाती है तो वो ज़्यादा काम करता है। उसके एजेस जो फटे हुए होते हैं उसमें आ, वो एक तरह से ब्लॉकेज नहीं क्रिएट करते हैं अफर्मेशंस को रिलीज होने में, वाइब्रेशंस को रिलीज होने में। तो आप कोई सा भी स्ट्रिप टेयर करो, बहुत ईजी रखो। और वहाँ पे अच्छा किस कलर का पेन, पेन यूज़ करोगे, अगेन क्वेश्चन आएगा, यस, रेड या ब्लू में से कोई सा भी एक पेन ले सकते हो। अपनी अफर्मेशन लिखी, इस जार में डाल दिया। इस जार को कब तक अपने पास रखना है? आप इस जार को, my universe है, यूनिवर्स को क्यों हटाना, हमेशा के लिए अब से ये जार आपके पास रहेगा। तो कोई ऐसा जार यूज कीजिए जो आप अब हमेशा अपने पास रख सको, because जब जैसे जैसे आप इसमें अफर्मेशन डालते जाओगे, ठीक है, और my universe लिखा हुआ है, एक तरह की एनर्जाइज्ड चीज़ ये बन जाएगी, ठीक है, एक तरह की एनर्जी इसमें भी जार में आ जाएगी। अगर कभी किसी वजह से जार टूट जाए, खराब हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो इतना पैनिक नहीं होना, दूसरा जार बना लेना। लेकिन फिर भी कोशिश ये करना कि इस जार को सेफ रखो, संभाल के रखो, कहीं पे टूट जाए फूट जाए इस तरह की कुछ हैपनिंग्स होनी नहीं चाहिए, ओके। सो संभाल के इस जार को अपने पास रखो। अब एक और क्वेश्चन आएगा कि इसमें जो चिट्स डाले हैं वो मैनिफेस्ट हो जाए तो फिर उसको हम फेंक सकते हैं, डिस्पोज कर सकते हैं। अगर आपने Self love से रिलेटेड अपने लिए कुछ अफर्मेशंस डाले हैं तो उसको तो कभी डिस्पोज मत करिए, उसको रहने दीजिए उन पेपर्स को उसमें, राइट। अगर आपको लगता है कि इसको चेंज करके मैं कुछ और डालना चाहता हूँ तो ठीक है, आप उसे निकाल के बेशक से कुछ और डाल सकते हैं। इन पेपर्स को कहाँ डिस्पोज करना है तो प्लीज़ सॉइल में, किसी भी पौधे में, प्लांट में, कोई मिट्टी कहीं पे पेड़ के नीचे आप इनको पेपर्स को वहां पे डाल दीजिए, मिट्टी में मिल जाएगा ये, ओके। लेकिन जो भी अपने विशेष से रिलेटेड आपने इसमें चिट डाले हैं, जिन चीज़ों के लिए आप मान रहे हो ये चीज़ मेरे पास है, सपोज अगर स्पेसिफिक पर्सन लेके चल रहे हो आप लोग, तो आप सिर्फ इतना लिखो कि मैं बहुत खुश हूँ that so and so person is in my life, okay, he is in my life, या फिर मैं, मेरी शादी हो चुकी है उनसे, इस तरह की जो भी पॉजिटिविटी है वो लिख के आप डाल सकते हो। अगर किसी को लग रहा है कि हम इसमें डाल के इसको छोड़ नहीं सकते हैं, ठीक है, इसे हम कहीं रख के अगर बाहर चले गए, किसी ने खोल लिया, ये प्लीज़ आप लोग मैनेज कीजिए। इसको कहाँ पे आपको सेफली रखना है ताकि कोई इसको खोले नहीं आपके पीछे में, कोई इसमें अननेसेसरी के और कुछ वाइब्रेशंस ना डाले, वो आप देखिए, आप लोग उसको मैनेज कीजिए अपने हिसाब से, ठीक है। तो इसको सेफली रखना है, इस जार को टाइट बंद करके। इसको खोलने का आपको ही है। जब भी भी इसको कोई ऐसा नहीं कि कब हम इसे खोलेंगे, कब क्या करेंगे, इसे मूनलाइट में चार्ज करेंगे। मूनलाइट में अगर आपको रखना है पूर्णिमा के दिन तो आप रख सकते हो। वैसे हम मैजिक बॉक्स रखते ही हैं तो राइट, पूर्णिमा में तो आप चाहो तो इस जार को भी आप रख सकते हो मूनलाइट में, सारी रात छोड़ के मॉर्निंग में उठा लाओ, ओके। अगर नहीं भी रखना है तो इसे डेली बस आप अपने पास रखो। जब भी कुछ लगता है कि आज मैं अपने लिए ये Self love है मेरा और आज ये affirmation है मेरे लिए, ठीक है। हर रोज़ का एक हैबिट रखो कि एक तो एक तो टुकड़ा मैं फाड़ के अपने लिए एक तो पॉजिटिव लाइन लिख के इसके अंदर, जार के अंदर ज़रूर डालूंगा या डालूंगी, ओके। सो ये जार आप लोगों को एक बहुत पॉजिटिव एनर्जी रिफ्लेक्ट करेगा एंड यस, ये मैनिफेस्टेशन का जार बनेगा, इसीलिए इसे माई यूनिवर्स का नाम दिया है। हम यही मानते हैं कि यूनिवर्स में जब आप अपनी विशेस बोलते हो तो वो विशेस मैनिफेस्ट होती है। नाउ ये यूनिवर्स आपके पास है, आपकी जो भी विशेस है, जो भी पॉजिटिविटी है, वो सब आप इसमें डालो एंड यस, धीरे धीरे मैनिफेस्ट भी होगा, क्योंकि Self love की affirmation सबसे पहले इसमें डली हुई है एंड Self love हेल्प करता है, सब जानते हैं हम लोग, राइट। सो ये हो गया DAY 17 की एक्टिविटी है ये जार बनाने की। नाउ DAY 18 को क्या करोगे, 18 कम्स, आज आप अपने बालों के साथ affirmation दोगे अपनी बॉडी के लिए। सी ये जो बाल होते हैं हमारे, जब हम बालों में अपने हाथ फेरते हैं ना, तो आपने देखा बहुत सारी चीज़ों में, मतलब आ, वैसे अगर हम चले जाएं तो जो आ, कुछ साधना होती है, कुछ विद्याएं होती हैं अलग तरीके की, उन सब में बालों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि बालों में अट्रैक्शन की पावर्स होती हैं। बाल हर तरह के वाइब्स को अट्रैक्ट करते हैं। कभी कभी सुना है हम लोगों को, हमारे दादी नानी हमेशा बोला करते थे बाल खोल के रात में मत घूमो। क्यों? क्योंकि हम ये बिलीव करते हैं कि रात में सारी अगर पॉजिटिव एनर्जीज हैं तो नेगेटिव एनर्जीज भी हैं, और जब बाल खुले हुए होते हैं तो उसमें एब्जॉर्ब करने की बहुत ज़्यादा पावर्स होती हैं। और फिर तो क्या होता है, उससे कुछ बहुत मेजर नहीं कुछ हो जाता, बट हाँ मूड स्विंग्स होने लगते हैं, एकदम से चिड़चिड़ापन, गुस्सा आना, कभी कभी बॉडी में क्या होता है फीवर आ जाना, इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। अब इसे अंधविश्वास में प्लीज़ मत लेके जाना, ओके, कि ऐसा बिल्कुल ही नहीं करना है। आजकल हम सब हर टाइम हमारे बाल खुले ही रहते हैं, राइट, क्योंकि वो ही अच्छा लगता है और जो हमें अच्छा लगता है वो ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। सो बट इतना है कि हाँ, आप DAY 18 को क्या करोगे, अपने बालों में जितनी बार हाथ फेर सको फेरते हुए अपने लिए पॉजिटिव affirmation दोगे। एंड यस, अपने Wish के लिए अगर कोई पर्टिकुलर Wish है आप लोगों की तो उसके लिए भी पॉजिटिव affirmation अपने बालों में हाथ ऐसे घुमाते हुए फेरते हुए आप अपनी पॉजिटिव affirmation सारा दिन बोलोगे, ओके। बिकॉज Self love में हाई हो चुके हो, वाइब्रेशंस हाई चल ही रही हैं अभी, अभी अपनी विशेस के लिए थोड़ा बहुत काम Self love में किया जा सकता है। और आज affirmation बोलना है सिर्फ अपने बालों को यूज़ करके। आप जितना अपने बालों में हाथ फेर के अपनी affirmation बोलोगे, This is related to mind, subconscious mind, okay. So ये हेल्प करेगा आप लोगों को, लेकिन एकदम से नहीं कि मॉर्निंग में स्टार्ट होते ही एंड बालों में हाथ फेरते हुए आपने फटाफट से बस अपना Wish के लिए अफर्मेशन नहीं, पहले अपने आप को चार्ज कीजिए, अपने लिए अफर्मेशन बोलिए, अपने आप को प्रेस करते हुए, या तो आप अपने बालों को प्रेस करते हुए कुछ बोल सकते हैं पॉजिटिव थिंग्स, राइट। इसके बाद आप अपनी, अ, जो भी है विशेष के लिए सारे दिन अफर्मेशन बोल सकते हैं, कितनी बार बोलना है तो कितनी भी बारी बोलिए, राइट। अच्छा, अब उनके लिए जो, अ, चोटी बनाते हैं या बालों को टाई करके रखते हैं, वो कैसे बालों में हाथ फेरेंगे, तो फिर आप सिर्फ सिंपल टच करके भी बोल सकते हो, ओके। सो उतना कर लीजिए, तो बहुत इजी रह के करना है, बहुत ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाना है, आई मीन टू से, ठीक है। ये हो गया। Now DAY 17 हो गया, 18 हो गया, DAY 19. DAY 19 पे आपने क्या करना है, DAY 19 आज रात में सोते टाइम पे, जब आप सो रहे हो उस टाइम पे आप पिलो टॉक करोगे, अपना तकिया लोगे, तकिया लेके उसे अच्छे से हक करके एंड सो जाओगे, उसके साथ पिलो टॉक करोगे। पिलो टॉक में क्या करोगे, आपका वो जो पिलो है वो आप खुद हो, ओके। सो you can, uh, आप ये, uh, अज्यूम कर सकते हो कि ये मेरी सोल है, ओके। एंड now आप उसको अपनी पॉजिटिव अफर्मेशन दोगे पिलो को, जितनी भी पॉजिटिव अफर्मेशन देनी है खुद के लिए वो दे करके, उसे कडल करके, हक करके पिलो के पिलो को, और आप सोओगे, ओके। अपनी बॉडी के लिए, अपने स्किन के लिए, अपने हेल्थ के लिए, अपने हेयर के लिए, आपकी कोई ऐसी Wish जो आपको खुशी देती है उस Wish के लिए, ठीक है, आप एक पॉजिटिव अफर्मेशन दोगे, Thankyou बोलोगे, ग्रेटफुल फील करोगे एंड उसको कडल करके, हक करके आप सो जाओगे, ओके। सो ये हो गया, अ, 17, 18, 19 डे की प्रैक्टिस। 17 jar, 19 is your hairs, affirmation in your hair, और, uh, नहीं सॉरी 17, 18 is your, uh, this thing hair वाला, 19 इज आपका पिलो टॉक। तो ये 3 दिन के Self love की प्रैक्टिस आगे चलेगी। बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, आप लोगों को बहुत डेडिकेशन से करना है। And yes, self love is working. 19 के बाद 20, 21, 2 दिन की एक्टिविटी और, और 21 डे का Self love कंप्लीट एंड आप सब हाई वाइब्स में हो। इसके बाद अपने अपने विशेस के लिए काम करना शुरू करेंगे, ओके। उसके लिए आप लोग टेक्निक स्टार्ट करोगे, मैं कुछ टेक्निक्स बताऊंगी वो करो, आप लोग कुछ करो एंड बस अपनी लाइफ को ऑसम बनाओ, अपनी अपनी विशेस मैनिफेस्ट करो। So that's all guys, thank you so much, God bless.